नाच सीर्ज हर बीच खरा शक्ति भरा नाच सीर्ज की स्थापना 1989 में हुई जब पूरे देश में हरिकरांती का माहूल था नाच सीर्ज देश की सबसे पुरानी बीच कमपनियों से एक है कमपनी द्वारा आधोनिक्तम कुर्शिय अनुसंधान तथा जैवत तकनीकी के माध्यम से विभिन्न फसलों की संशोधित एवं संकर किसमें विकसित की है जिसमें मुख्यता धान, मक्का, बाजरा, केहू, सरसो, कपास, आधी का समावेश है सबजी फसलों में टमाटर, बेंगन, भिंडी, मिर्च, करेला, लोकी, तुरई, आधी में कमपनी ने उच्च उत्पाद अंशमकिस में तयार की है कमपनी का विंची विन यह उत्पाद किसानों के बीच काफी मशूर है कमपनी का अनुसंधान विभाग नविंटम जेव तकनिकी से लेस है इस विभाग में प्रशिक्षित कर्मी तथा वैग्यानिक कारेरत है जो नई नई फसलों पर अविरत अनुसंदान कार्य में लगे है कंपनी का रिसर्च फार्म दो सो एकर से भी जादा क्षेत्र पर फैला है तथा देश भर में पाँच अनुसंदान केंदर कार्य रत है नाच सीज द्वारा वज्यानिको के मार्गदर्शन में करीब 30,000 एकर्षेत्र पर बीज उत्पादन लिया जाता है बीज की गुनवत्ता की ओर बारिकी से ध्यान दिया जाता है और केवल उच्च गुनवत्ता के बीज ही कमपणी के प्रसंसकरन के अन्द्रों पर भेजे जाते है कमपणी के पूरे देश भर में तिन हजार से बिजादा वितरक है जिनके माध्यम से नाथ के ये उत्पाद किसान भाईयों तक पोचाए जाते है केवल बीज भिक्री पर ना रुकते हुए किसानों के लिए कमपनी द्वारा विबिन्द मार्गदर्शन शिवीर तथा कारेक्रमों का आयोजन किया जाता है जिसमें कमपनी के विज्ञानिक किसानों को नई कुरुशी तकनिके से अवगत कराते हैं कुरुशी क्षेत्र में अपने योगदान के लिए कमपनी को कई पुरसकारों से सम्मानित किया गया है कमपनी ने देश और विश्वस्तर की कई बड़ी कुरुशी अनुसंदान संस्ताओं के साथ मिलकर नई कुरुशी तकनिक देश मिलाने का प्रयास किया है हर वीच खरा शक्ति भरा यह कमपनी की क्याग लाइन है जिसकी पूर्ति के लिए कमपनी का हर करमचारी पुरी तरह से सतर करेता है हर वीच खरा शक्ति भरा भारतिय किसानों को सम्रुद्द बनाना तथा उनके जीवन में खुशा लिलाना यह कमपनी का केवलू देश नहीं हमारा जुनून है जोपनी के लिए नहीं है